जैसे हम सभी जानते हैं, पूरे Punjab में सरपंची के इलेक्शंस बिल्कुल पास आ चुके हैं और सारे कैंडिडेट्स अपनी अपनी तैयारियों में लगे हुए हैं। हम पहुंचे हैं स्मार्ट सिटी स्मार्ट सिटी लुधियाना के बसंत एवेन्यू एरिया में, जहां हमारे साथ मिसेज रीतु मेहता एंड उनके हस्बैंड मिस्टर अजय मेहता हमारे साथ बैठे हुए हैं। और मिसेज रीतु मेहता एक बहुत बड़ी कैंडिडेट मानी जा रही है इस इलेक्शंस के लिए, जिनका चुनाव चिन्ह है अलमारी। चलिए आपको मिलवाते हैं उनसे। Hello ma'am, welcome to Times Punjab TV.
Hello.
Hello sir, welcome to Times Punjab TV.
Hello ma'am.
Ma'am सबसे पहले आप ये बताइए, इससे पहले क्या आप इलेक्शंस में खड़े हो चुके हैं या आपका फर्स्ट एक्सपीरियंस है?
नहीं, ये फर्स्ट एक्सपीरियंस है।
कैसा लग रहा है आपको?
सबका विश्वास और प्यार मिल रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, सारे रेजिडेंट्स का बहुत प्यार मिल रहा है।
कुछ नर्व नर्वस हैं आप क्योंकि फर्स्ट टाइम इलेक्शंस लड़ने जा रहे हैं?
नहीं, नर्वस तो फिर <laughs> होते ही हैं, लेकिन डिटरमाइंड है कि काम करने हैं। काम करने के लिए फैमिली से ही सपोर्ट मिला है जी।
तो फैमिली से कितना सपोर्ट मिला आपको?
हाँ जी, हाँ जी, फैमिली से ही सपोर्ट मिल रहा है।
तो मैम सबसे पहले आप ये बताइए कि जैसे इलेक्शंस, कोई भी हम इलेक्शंस, कोई भी कैंडिडेट इलेक्शंस लड़ता है तो सबसे पहले एक ही क्वेश्चन उठाया जाता है कि उस एरिया का डेवलपमेंट कैसे होगा, कितना होगा। तो आप इस रेजिडेंट रेजिडेंट है बसंत एवेन्यू के, आपको क्या लगता है यहाँ आपके एरिया में किस किस टाइप की प्रॉब्लम्स है मेनली?
यहाँ हर एक रेजिडेंट की एक ही प्रॉब्लम है और मेरी भी एक ही प्रॉब्लम है। पिछले काफ़ी टाइम से कह लो कि लास्ट टेन ईयर से मेरी ए, हम सब की एक ही प्रॉब्लम है कि भाई सबके सबके घर बहुत सुंदर सुंदर बने हुए हैं पर सड़कें अच्छी नहीं हैं, रात में स्ट्रीट लाइट्स का इंतज़ाम नहीं है, पार्कों की मेंटेनेंस नहीं है, हम लोग वॉक के लिए नहीं जा सकते क्योंकि यहाँ पर स्नैचिंग होती है। तो बाकी कॉलोनीज़ में जाते हैं सब लोग वॉक कर रहे होते हैं तो बड़ा हमें अच्छा लगता है। हमें सोचते हैं कि हमारे कॉलोनी में भी ऐसा कुछ हो कि हम लोग भी फ्री माइंड होके घूम सकें, यहाँ कैमरे, सीसीटीवी कैमरे, सिक्योरिटी सब इंतज़ाम हो और यही सब डेवलपमेंट हम चाहते हैं। और हम चाहते हैं कि अब इसको स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट्स के अंडर लेकर आएँ कि हमारी कॉलोनी जैसे कि हम यहाँ पर वेल सब हैं, तो हम चाहते हैं कि यहाँ कॉलोनी भी हमारी बहुत सुंदर बन जाए।
तो मैम जैसे आप डोर टू डोर कैंपेनिंग कर रहे हैं इलेक्शंस के टाइम पे, तो यहाँ के आपके जो नेबर्स हैं या आपका फ्रेंड सर्कल है, कैसा सपोर्ट मिल रहा है आपको सबकी तरफ से?
सबकी तरफ से, क्योंकि मेरे हस्बैंड अजय मेहता जी सारी कॉलोनी से पिछले पाँच सालों से जुड़े हुए हैं, तो सब सब लोगों का पूरा प्यार और विश्वास हमें मिल रहा है। हमारा यहाँ प्रॉपर्टी डीलर का काम है तो सब लोग हमें जानते हैं, सबने ही हमें मिलकर आगे किया है कि आप ही कॉलोनी के लिए कुछ करो। सबको हम पे विश्वास है, हमें भी बहुत अच्छा लग रहा है, हमने उनके विश्वास पर खरा उतरना है।
बिल्कुल मैम, आपके पास वापस आते हैं। Hello sir.
Hello ma'am.
Sir आप बताइए, आपके वाइफ इलेक्शंस में फर्स्ट टाइम लड़ने जा रहे हैं तो आपको कैसा फील हो रहा है?
बहुत अच्छा फील हो रहा है। मैं तो ये कहता हूँ कि ये लेडीज़ वार्ड रिजर्व होने की वजह से मेरे वाइफ इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। आज बसंत एवेन्यू का लेडीज़ ग्रुप इतना एक्टिव हो चुका है, मुझे दृढ़ विश्वास है कि पहले तो जेंट्स ग्रुप एक्टिव रहता था, इस बार बसंत एवेन्यू में लेडीज़ ग्रुप मेरे वाइफ रीतु मेहता जी बतौर सरपंच उम्मीदवार हैं। हमारा चुनाव निशान अलमारी है। बसंत एवेन्यू के समस्त रेजिडेंट्स, समस्त लेडीज़, समस्त लोगों का हमें बहुत प्यार, बहुत उम्मीदें हैं, बहुत प्यार मिल रहा है, बहुत सहयोग मिल रहा है। हम कॉलोनी के रेजिडेंट्स को ये विश्वास दिलाते हैं, जिस प्रकार से आप लोगों ने हम पर विश्वास किया है, हम लोगों पर विश्वास करके हम लोगों को बतौर सरपंच एज ए उम्मीदवार मैदान पर उतारा है। हम आपके जितने भी पेंडिंग वर्क्स हैं, बसंत एवेन्यू की रोड्स के डेवलपमेंट, बसंत एवेन्यू की स्ट्रीट लाइट्स, पार्क, स्नैचिंग, इन सारी समस्याओं से हम, मैं दस सालों से वाकिफ़ हूँ। अब तो पहले हमारा बसंत एवेन्यू से लेडीज़, जहाँ पे लेडीज़ ग्रुप इतना बड़ा विशाल लेडीज़ ग्रुप हमारे साथ है, जेंट्स ग्रुप बसंत एवेन्यू का रेजिडेंस हमारे साथ है, इन सब लोगों के सहयोग से हमें पूरा विश्वास है इस बार हम जीत निश्चित करेंगे, हमें इस बार आने का मौका मिलेगा। मैं समस्त रेजिडेंट्स को अपील करता हूं कि आने वाली 30 तारीख को अलमारी के चुनाव निशान पर मोहर लगाकर अधिक से अधिक गिनती में वोटर डालकर आप हमें विजयी दिलवाइए। हम आपको विश्वास दिलाते हैं। मैं बसंत एवेन्यू की पूरी कॉलोनी को आज अपना परिवार मानता हूं। ये पूरी कॉलोनी मेरा परिवार है। बसंत एवेन्यू के रेजिडेंट्स को जब भी कभी किसी भी काम के लिए कोई भी ज़रूरत होगी, वो मेरी वाइफ का कॉन्टैक्ट्स, मेरा कॉन्टैक्ट्स, हमें किसी भी टाइम फ़ोन कर सकते हैं। हम हर काम के लिए उनके उनके साथ 24 घंटे के लिए हम तैयार हैं। सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
सर जैसे आप राइट हैंड बन के अपनी वाइफ के साथ खड़े हैं, कितना आप उनको सपोर्ट कर रहे हैं इस इलेक्शंस में, तो आपको क्या लगता है, जैसे हमेशा लगता है कि कहीं ना कहीं गवर्नमेंट लैक करती है, कहीं ना कहीं वो हमें वो सपोर्ट नहीं मिल सकती गवर्नमेंट की तरफ से जो हम मेनली चाहते हैं, तो आपको लगता है आप दोनों मिलके इतनी बड़ी प्रॉब्लम्स को ईजिली टैकल कर पाएंगे?
हमें पता है कोई भी प्रॉब्लम बड़ी नहीं होती, सिर्फ इरादे मजबूत होने चाहिए। आज बसंत एवेन्यू का पूरा ग्रुप बसंत एवेन्यू आपने ये बोला है कि इनके साथ मैं अकेला नहीं, मेरे साथ मेरे दो तीन सौ दोस्तों का परिवार इनके साथ बिल्कुल खड़ा है। जब मेजोरिटी इतनी आ चुकी है, लोग यूनाइटेड वे से इतने इकट्ठे हो चुके हैं, कोई भी काम नामुमकिन नहीं होता अगर वो प्रभु का नाम लेकर सच्चे मन से मेहनत और ईमानदारी के साथ किया जाए। मैं समस्त लोगों को ये विश्वास दिलाता हूँ, आप हमारे साथ खड़े हैं, हम मेहनत और ईमानदारी के साथ आपके साथ खड़े हैं। कोई भी काम नामुमकिन नहीं है, सिर्फ हमें एक बार इकट्ठा होने की ज़रूरत थी। आज सारा बसंत एवेन्यू एक मुट्ठी के रूप में इकट्ठा हो चुका है, इसीलिए बसंत एवेन्यू का कोई भी काम अब नहीं रुकेगा। मेरी हाई कमान से भी ऊपर भी मेरी मीटिंग्स हो चुकी हैं, हमें भी ये पता है कि बसंत अगर हम ये सीट जीतते हैं, हम पार्टी की झोली में डालेंगे, हमें गवर्नमेंट की ओर से भी फंड्स मिलेगा, लोगों का भी हमें साथ है, कोई भी काम मुश्किल नहीं है, हम लोगों की उम्मीदों पर खरा उतरेंगे।
Thank you so much sir, बहुत अच्छे, बहुत अप्रिशिएटिंग आंसर्स दिए आपने। मैम एक चीज़ हमें और बताइए कि आपको लगता है कि आप इतनी बड़ी, जैसे आपके हस्बैंड ने बताया कि वो फुल कॉन्फिडेंट है कि वो इतनी बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स को हैंडल कर पाएंगे, तो क्या आप उनके साथ ट्वेंटी फोर आवर्स एक सपोर्टिव हैंड बन के खड़े रहेंगे आने वाले टाइम पे?
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल खड़े रहेंगे, बिल्कुल खड़े रहेंगे।
क्योंकि मैम कई बार कहा जाता है कि बातें करनी बहुत आसान होती है, जब टाइम आता है तो काफ़ी लोग पीछे हट जाते हैं इन चीज़ों से।
नहीं नहीं। नहीं नहीं, डेफिनेटली खड़े रहेंगे। हम पहले भी मेहता जी जुड़े हुए हैं, सारी सोशल वर्क है, काफ़ी टाइम से सोशल वर्कर हैं, वो जिस भी काम को उठाते हैं वो बड़ी मेहनत और ईमानदारी से करते हैं।
लास्ट में मैम हम एक चीज़ चाहेंगे कि थर्टी दिसंबर ट्वेंटी एटीन को इलेक्शंस आ चुके हैं, ऑलमोस्ट बस दो दिन रह गए हैं हार्डली, तो आप हम चाहते हैं कि और भी जो कैंडिडेट्स हैं आपके ऑपोजिशन पार्टीज़ में, तो ये इलेक्शंस बहुत पीसफुली हो जाए और आपको बहुत प्यार मिले सबके, आपके जो सपोर्टिव सपोर्टिव हैंड्स हैं, जो आपके रिलेटिव्स हैं, फ्रेंड सर्कल है, तो उनको आप किस वे में एक थैंक यू बोलना चाहेंगे जो आज इस टाइम आपके साथ खड़े हैं, आपको पूरा सपोर्ट दे रहे हैं, तो उनको प्लीज़ कोई मैसेज दीजिए।
मैं बसंत एवेन्यू के सब रेजिडेंट्स को अपील करती हूँ कि वो टाइम से आकर अपना वोट डालें। जैसे कि आठ से लेकर चार बजे तक का टाइम है, तो मॉर्निंग में ही वो आकर अधिक से अधिक संख्या में अलमारी को वोट करें और हमें कामयाब बनाएं।
Thank you so much ma'am and all the very best.
Vote for Vote for Vote for ਸਾਡਾ ਸਰਪੰਚ ਸਾਡਾ ਸਰਪੰਚ।
तो आप सबने देखा, okay, आप सबने देखा, ये थे हमारे साथ मिसेस रीतु मेहता, जिनका चुनाव चिन्ह अलमारी है और सरपंची के इलेक्शंस के बहुत बड़े कैंडिडेट माने जा रहे हैं। तो आप सब थर्टी दिसंबर 2018 को आइए और इनको ढेर सारा प्यार दीजिए। कैमरामैन अमनदीप के साथ शिप्रा पसरीजा, Times Punjab टीवी।